हेलो दोस्तों माई नेम इज विसाल एंड वेलकम टो आर यूटूब चैनल लर्न हो दोस्तों आज हम सीखेंगे और टोमेटिक सैल्डी स्लिप कैसे बना जाता है दोस्तों इसका जश्ट मैंने पिछला वीडियो बनाया था कि इस टाइप सैल्डी स्लिप यहां दोस्तों क्या टाइप करना है इस टाइप से सैल्डी स्लिप एक स स्लिप दोस्तों क्या नेकि रोहित का यहां पर जो है मैंने हाप हॉर्मिट राइप किया है सेम्टु सेहँ यहां पर उसका आटोमेटिक फिल हो गया है लेडियो लोगेञटеци सब दोस्तो जो मेना मेन पर पज आप को बताने कैया कि यह भी तो यहां पर आज आपको बताऊंगा चली। दुस्तो वीडियो को यह ऑट्यमेट reinst technology garbage बना है यह दोस्त लिट के सायतास बना है लोग दल्दी इसब की चीडुत के इस शीट Democratic इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सबसे पहले कोई एक नया सीट लेना है और वहाँ पर आपको व्यू में जाने के बाद यहाँ पर टैब में जाने के बाद करना है यहाँ दोस्तों हेडर में आपको टाइप करना है इसको इसको पर ताइसफ करना है पंब passed करने करने के बोल्ट कर देना शबंद तक करना है आपको ऐसा से तक हुआ है। कंपनीalsoियमν. सेलेक्ट कर क्या करना है? अधि Michalow में जा का画 Murder Center इसबर यहां पर दोस्तों टाइप करना है आपको yol से हख़ा कंपनी निम जैसे मैं टाइब कर दे रहा हूं जैस्वे मैं टाइप कर रहाओ और कर политि तो यहां सो आपको कुछ इस टाइप से कलर देना है इतने को कर ना सेलेक्ट यहां पर इसको मर्ज करना है फिर इतने को फिर उसको क्या करना है प्रेस करना है कंट्रोल फिर इसको करना है सेलेक्ट फिर इतने को करना है सेलेक्ट फिर ऐसे करना है सेलेक्ट उसके बात क्या करना है आपको कर देना है मुझ को देखे जौस्त नस सब का जो एकई वार मैंने मस्कंड गिन nasal day नहीं को करके मर्ज करना पढ़ता जिसमस करने की works करने के शब्सकों करना चाहते हैं उसको crypto करना है उसको बीदि मंप्लोई आइड फिर यहां पर करें जो है कि इम्प्लोई आइड हमें यहां पर नीम आटोमेटक यहां पर फील होता जाएगा यहां पर कुछ टाइप नहीं करेंगे यहां पर आटोमेटक फार्मल लगाएंगे उसके बाद क्या करना है इन दोनों को जो है थोड़ा font size इसका इंक्रीज कर देता हूँ उसके बाद दोस्तों employee ID वाले cell को यहां से इसको भी मैं यह color देता हूँ उसके बाद दोस्तों आपको क्या क्या मतलब यहां पर दिखाना है जैसे मैं दिखाता हूँ मेरे को WD दिखाना है कुछ इस टाइब से कर देता हूँ फिर मुझे यहां TBS दिखाना है फिर यहां मुझे पहरे दिखाना है और मुझे दिखाना है PF sorry dot लगाता हूँ फिर यहां पर लगाना है आपको ESI दोस्तों जो जो आप यहां पर दिखाना चाहते हैं वहां आप दोस्तों टाइप कर लिजिएगा इसके बाद दिखाना चाहता हूँ TD total deduction कितना हुआ उसका फिर यहां पर उसका जो मैं last amount दिखाना चाहता हूँ net pay, net pay को दोस्तों थोड़ा मैं इसको भी merge कर देता हूँ net pay को control फिर मैं ने प्रेस किया है फिर मैं इतने कर देता हूँ select उसके बाद करेंगे merge यहां पर type करना है net pay बस उसके बाद दूस्तों क्या करना है इसका font size increase कर लेना है बस दो, दोस्तों एक चीज़ आपको करना पड़ेगा, दोस्तों करी जाए मत किज़े, लेकिन यहाथ में क्या थोड़ा देखने मच्छा लगगा, आपको करना क्या है, वीव में जाने के बाद दोस्तों आपको क्लिक खटा देना है, बस, उसके बाद दोस्तों आपको क्या क तो कि लिए पर बैदान गोंड़र को इतने की तो को जसक्त करेना है सफेलेक्ट में शुंक्क पर यहां से खिर स्वी शुकम है ऑल बॉर्डरells का दोस्तों यहां से भी इसको पहल देता हूं मैं ई बस दूस्त आपको क्या करना है अब यहाँ पर लगाना है आपको वि लूक अप फर्मुला employee ID, employee ID वाले cell को करना है select, उसके बाद लगाना है comma, उसके बाद table array, table array मतलब इस पूरे table को करना है select, उसके बाद देखिए दुस्तो फर्मूला बार में, यहाँ पर, यहाँ पर लगाना है comma, उसके बाद कर देंगे क्लोच बस दोस्तों उसके बाद जाना है आपको सीट टू में उसका दोस्तों यहां पर जो है आपको टाइप करना है employee id जैसे मैं कि इंप्लोई ाइडि गर टाइप करूं उसका जो नेम आटमेटी में यहां पर आ आजाएका जैसे मैं टाइप कर स्थाइब कराहूं ऑडि pénी 0145 for six या four five мире형 में टाइब करता हूं enne are डेकिन दिखिके दोस्तों देब टाइब ok radiant dop skip करता कैकाह यहां यहां पिद्टि एंटर कि गद्टानकर सब बाद आप जो जो निकालना चाहते हैं वहाँ पर कर देना है पेस्ट जैसे में निकालना चाहता हूं डबलूडी तो कंट्रोल भी से कर देता हूं पेस्ट ठर कर देता हूं सबको दोस्तों यहां पर क्या करना है पेस्ट कर देना है जो जो दोस्तो आप क्या रहा है क्यों आ रहा है कि कि हैँ की यह जाने के बादा आपको क्या पारमो controlar में है दो को डिमूब करने बाद यहां टाइप करना एच्छ है एंटर फिर ऐसे दोस्तों यहां देखे 26 अगया डबलूडी फिर ऐसे अगर टी एचारे देख लेंगे टी एचारे किस कॉलम में है साथ आठ नौ नौ यह कॉलम में है तो यहां पर हम टाइप कर देंगे नौ और टी एचारे निकल किने सब्सक्राइप करने क्योंदि कीया यहां नौ देखेंगे फिर ऐसे canteen देखेंगे ठीक ऐसे total deduction देखेंगे ऐसे यहाँ पर टाइप कर देखेंगे जैसे फिर मैं देखता हूँ pf का तो pf किस कॉलम में एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारवे कॉलम में है isi 13 और यह 14 ठीक है तो यहां पर मैं टाइप कर देता हूँ pf का बारह ठीक है 12 एंटर पिर ऐसे दोस्तों आप यहां जाय रहा रहा थी एसा इतीरा घ्र है अभी हमने देखा था यहां पर टाइप कर देंगे 13 एंटर देकित दोस्ते यह साइब निकल गया अग टीडी दोस्तों किस नंबर पर रवे नंबर कॉलम में ताब क्या करना प्रेस पंद्रा टाइप करें करना एंटर देगी दोस्तों टोटल डिड़क्शन जो आप आ गया ऐसा दोस्तों नेट पे नेट पे जो है सबसे लास्ट में 16 में नंबर कॉलम जो है जब इसका कल्कुलेट करेंगे 16 में नंबर कॉलम पर जैसे यह टीडी जो 15 में पर नेट पे जो है ताब क्या करना है यहाँ पर फॉर्मूला बार में जो है टाइप करना है 16 बस दोस्तों अब दोस्तों आप यहाँ पर किसी का भी अगर employee ID अगर यहाँ पर चेंज कर कर देना जैसे मैं टाइप कर रहा हूँ एक सो चास एंटर देखे दोस्तों एक सुन चास राम का जो है इसने WD का मलब वर्क डे है 25 दिन ऐसे दोस्तों सब चीज जो है आटोमेट यहाँ पर नेट पे भी निकल गया इसका मलब सब जो आप क्या करना है कीवल एक बार जो य कर दो माँ उड़ एक हुआ।